Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में आपको economics honours के लिए vvi क्वेश्चन बताने वाले हैं, जो आपका 2021 के एग्जाम में रिपीट कर सकता है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम पेपर वन के लिए जान लेते हैं vvi क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र विज्ञान है अथवा कला विवेचन करें। उसके बाद है, उदासीनता वक्र विश्लेषण की सहायता से उपभोक्ता के संतुलन की विवेचना कीजिए। उसके बाद है फ्रेंड्स, मार्शल के उपयोगिता दृष्टिकोण की सहायता से उपभोक्ता के संतुलन की विवेचना कीजिए। उसके बाद है, मांग की लोच से क्या समझते हैं, इसकी माप कैसी होती है। उसके बाद है, सम उत्पाद रेखाएँ, इसकी विवेचना, इसकी विशेषताएँ बताइए। उसके बाद है आपका एकाधिकार के अंतर्गत मूल्य एवं उत्पादन निर्धारण की विवेचना करें। उसके बाद अल्पाधिकार क्या है, अल्पाधिकार में कीमत निर्धारण कैसे होता है। उसके बाद है मजदूरी निर्धारण में श्रम संघ की भूमिका एवं प्रभाव की विवेचना करें। और उसके बाद है कल्याण अर्थशास्त्र में काल्डोर हिक्स स्टोकरी के क्षतिपूर्ण सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। उसके बाद हम पेपर टू डिस्कस कर लेते हैं। ग्रुप ए यहाँ पे भारत सरकार द्वारा अपनाए गए भूमि सुधार के विभिन्न उपायों की विवेचना करें तथा उनके प्रभावों को स्पष्ट करें। उसके बाद है आपका भारतीय उद्योग में औद्योगिक अनुज्ञप्ति की आवश्यकता तथा औचित्य की विवेचना कीजिए। लाइसेंसिंग नीति की सफलता में आने वाले अवरोधों को स्पष्ट करें। उसके बाद यहाँ पे लास्ट में हम देख लेते हैं कौन सा क्वेश्चन है। भारत में बेरोजगारी की प्रकृति तथा कारणों की विवेचना कीजिए तथा नियोजन काल के अंतर्गत सरकार को रोजगार नीति का प्रभाव स्पष्ट कीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हम ग्रुप बी का डिस्कस कर लेते हैं vvi क्वेश्चन। कर सुधारों कर पर चेलिया समिति की रिपोर्ट का मूल्यांकन कीजिए। उसके बाद वर्तमान परिप्रेक्ष्य में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की मौद्रिक नीति की विवेचना कीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ग्रुप सी में vvi क्वेश्चन दिया हुआ है। बिहार में आर्थिक पिछड़ेपन के मुख्य कारणों और निदा-, निदान के उपाय बताइए। उसके बाद यहाँ पे बिहार में गरीबी के कारण और निदान के उपाय बताइए। उसके बाद बिहार में भूमि सुधार संबंधी कार्यक्रमों का मूल्यांकन कीजिए। उसके बाद लास्ट में बिहार में बेरोजगारी की स्थिति तथा कारणों की विवेचना कीजिए, समस्या के समाधान हेतु उपयुक्त उपाय बताएँ। तो ये सब फ्रेंड्स था ऑनर्स पेपर वन और टू के लिए। अब subsiadry के लिए हम बात कर लेते हैं vvi। अर्थशास्त्र की परिभाषा दे तथा इसका क्षेत्र स्पष्ट करें। उसके बाद अर्थव्यवस्था की केंद्रीय अथवा मूल समस्या कौन-कौन है, इनका समाधान कैसे किया जा सकता है। उसके बाद अर्थशास्त्र के अध्ययन का महत्व एवं आवश्यकता स्पष्ट कीजिए। उसके बाद है आपका मांग अनुसूची क्या है, मांग अनुसूची की सहायता से किस प्रकार मांग वक्र की व्युत्पत्ति की जाती है।
उसके बाद है आपका पूर्ति अनुसूची क्या है, पूर्ति वक्र की अनुव्युक्ति स्पष्ट करें। उसके बाद है मांग की लोच की परिभाषित कीजिए तथा मांग की मूल्य लोच की माप की विधियां स्पष्ट कीजिए। उसके बाद है आपका आर्थिक विश्लेषण में इसका महत्व स्पष्ट कीजिए। उसके बाद है फ्रेंड्स समष्टि अर्थशास्त्र की विषय वस्तु की विवेचना कीजिए। उसके बाद राष्ट्रीय आय क्या है, इसे कैसे मापा जा सकता है। और लास्ट में है राष्ट्रीय आय लेखांकन की अवधारणा एवं इसके महत्व का विवेचन करें। उसके बाद भी क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, एक बैंक साख का निर्माण किस प्रकार करता है, इसकी सीमाओं का वर्णन करें। उसके बाद मुद्रा की परिभाषा दीजिए, आधुनिक जीवन में इसके कार्यों एवं उद्देश्यों की व्याख्या कीजिए। फिर है फ्रेंड फिशर के अनुसार मुद्रा की मांग और पूर्ति का निर्धारण किस प्रकार होता है। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ मुद्रा के परिभाषा सिद्धांत के नगद शेष रूप का वर्णन करें। उसके बाद है विभिन्न आर्थिक प्रणालियों की सापेक्षिक विशेषता का वर्णन करें। फिर है मौद्रिक नीति की प्रमुख उपकरणों की विवेचना कीजिए। उसके बाद यहाँ पे दिया गया स्पष्ट कीजिए, मुद्रा स्फीति के नियंत्रण के उपाय बताइए। उसके बाद यहाँ पे लास्ट में दिया गया निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर टिप्पणियाँ लिखे, तो एक से लेकर नौ तक दिया गया है, किसी भी दो पे आपको टिप्पणी लिखना होता है। तो फ्रेंड्स यही सब था आज के इस वीडियो में। अगर आपको दूसरे ऑनर्स का चाहिए तो आप हमको कमेंट में लिख सकते हैं। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना for more update. Thanks for watching this video.